नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। तो हरियाणा के छात्रों के लिए नया फरमान जारी, स्कूलों में नौवीं से बारहवीं के लिए दोपहर एक बजे आया आदेश। आइए जान लेते हैं क्या है पूरी खबर, क्या है घोषणा। आपको बता दें, अब हरियाणा के छात्रों के लिए ज़रूरी खबर, सरकारी स्कूलों में नौवीं से बारहवीं तक ऑनलाइन जमा होगी फीस, आदेश जारी। तो हरियाणा के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए एक ज़रूरी खबर है। दरअसल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में एक अप्रैल से शुरू हो रहे नए शैक्षणिक सत्र में नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को दाखिला फीस और अन्य शुल्क ऑनलाइन जमा कराना होगा। कैशलेस ट्रांजैक्शन को प्रोत्साहित कर रहे शिक्षा विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। आपको बता दें, ऑफलाइन फीस जमा नहीं होगी। तो माध्यमिक शिक्षा निदेशक द्वारा जिला शिक्षा अधिकारियों और मौलिक शिक्षा अधिकारियों को जारी निर्देशों में स्पष्ट किया गया है कि नौवीं से बारहवीं तक किसी छात्र की फीस ऑफलाइन जमा नहीं होगी। सभी विद्यार्थियों को ऑनलाइन भुगतान करना होगा। विद्यार्थियों को ऑनलाइन फीस जमा करने का प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। वहीं मौलिक शिक्षा विभाग ने मौजूदा शैक्षणिक सत्र के लिए विद्यार्थियों की स्कूल फीस और फंड की प्रतिपूर्ति के रूप में करीब 9 करोड़ 24 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। तो इतनी होगी फीस। तो पहली से लेकर पाँचवीं तक के छात्रों के लिए छत्तीस रुपये और पाँचवीं से लेकर आठवीं तक के छात्रों को चौरानवे रुपये प्रतिपूर्ति की जाएगी। करीब पंद्रह लाख चालीस हज़ार बच्चों के लिए बजट जारी किया गया है। इस संबंध में स्कूलों को भी दिशा निर्देशों का पालन करने को कहा गया है। तो छात्रों को दी जाएगी ट्रेनिंग। गौरतलब है कि अब प्रदेश के सरकारी स्कूलों में ऑफलाइन फीस जमा नहीं होगी। ऐसे में छात्र केवल ऑनलाइन ही दाखिला फीस जमा करवा सकते हैं। खास बात यह है कि ऑनलाइन फीस कैसे जमा की जाती है, इसके लिए छात्रों को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। बता दें कि आने वाली एक अप्रैल से प्रदेश के स्कूलों का नया शैक्षणिक सत्र शुरू होने जा रहा है। तो ये बड़ी जानकारी सामने निकल कर आई है।